नमस्ते सर घलो से थैंक यो गोवर्मेंट में जो हमारा एंजीओ है उसने आपको सम्मान देने का सोचा है आप समय निकाल कर वहां आए का सर देखिए अगर आप सम्मान देने के लिए बुला रहे हैं तो मैं जरूर आऊंगा थैंक यू सर नमस्ते सर अच्छा वो शुबकर के केस का क्या है वो केस आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है उस लड़के के पिता जी अब बहुत बुड़े हो गया है उनके पुली स्टेशन आने जाने से कोई फाइदा नहीं होने वाला है सर कई लोगों के समाधी पर पैर रख कर आज इस हैसियत पर बैठा हुब है यह चोटी सी बात है यह सोच कर मैं इसे आवाइड नहीं करना चाहिए वरना बाद में मुसीबत बन जाएगी शुब करके बनाए डॉकुमेंट्स रिपोर्ट्स कहां पे है तुम्हें पता है क्या अभी तक पता नहीं चला सर आप फिक्र मत कीजिए सर उसके लिए मैं हून जो भी होगा मैं देख लूगा सर ठीक है तुम जाओ अभी थैंक्यू सर साथ चाहे बिल में हो घर में हो या किसी टोकरी के अंदर हो वो काटता जरूर है इसमें साथ कर रहा है ये कमिश्टार है क्या सर गुड़ उस फाइल को अपने लोगों के भेज कर ठूनवा थीक है सर आती हूँ पानी पी लीजे पानी पी जी ए बगवान इतने घब्राय हुए क्या हुआ बोलिये ना तुम क्या हुआ ये गाजर कैसे दी भाई क्या चाहिए अभी और कितने दिनों तक मटाई खाते रहोगे मस्टर जी अब इस अब चोड़ो आज के बाद सिर्फ चिकन मटन खाने के आदर डालो इस पूरे बाजार में तुम्हें कोई भी सब्सी नहीं देगा पाट पराने वाले टीचर हो ना पाट समझ भी नहीं आया तो मुझे अपने तरीके से समझाना पड़ेगा घर जाने के बाद एविडेंस भूट कर रखना अबे नाटक बाज अभी तेरा दूद से अभी शेक हुआ शाम को खून से भी शेक करूंगा आदे घंटे में तेरे घार आएंगे हम सारा एविडे जा रहे हैं किस चीज का एविडेंस मांग रहे हैं वह एविडेंस कहा है हमारे पास हो डिस्क पेन ड्राइफ हो था इन चीज़ों को कभी हमारे घर लाया है नहीं यह क्या कह रहेंगे तो चुप पजो उससे कुछ नहीं होगा आप आराम किजी मैं कॉपी बना कर लाती हो कॉपी लेकर आती हो पानी क्या हो यह पानी पीले बिटा यह कह रहाँ का अपने क्या है यह पंचाईए दर्वासं मत कुलीए यह दो रुको नहीं क्या होगा सर्सब ठीक है ना मैंने कोई आवाज सुनी उसे चक्कर आगया तो इसलिए कमजोर होई देखे मैं आपकी हालत समझ सकता हूं लेकिन इस तरह पेट में पल रहे बच्चे को सजा देना गलत है यह बच्चा तुम्हारे पती का अंश है इसकी देखवार करना तुम्हारी जिम्मेदारी है तो अब उठो और जाकर खाना खालो इसे लिए जाए बाज़े हूं सर आप इतना घमरा क्यों रहे है फिकर मत कीजिए सब ठीक हो जाएगा बैठिए हेलो वो मिसिंग आइस ऑफिसर का पिता देश पांडे किसी आदमी की मदद से केस को फिर से रियोपन करने के लिए हमारे उपर प्रेशर डाल रहा है वो क्या है कि साहब को जरूरी कॉल करना है और साहब कॉल ही रिसीब नहीं कर रहा है वोसली अवार्ड प्रॉंक्शन में होंगे उसे तो शुरू होने में अभी टाइम है लेकिन वो रिस्पॉंस क्यों नहीं दे रहें यह समझ में नहीं आ रहा है मैं सब करने की नौमत है State непित वंश्क करने की बात कर रहें वह खोड़ी developed मुश्वी जनकारी कि असका पढूसी और उस ही कदम पे शक्रा वो च्छोटी से बात पर लाधा के मैं हंदिल करूँ I'm so hungry Abhi, मुझे पॉप्पॉन, पॉप्पॉन Okay, पॉप्पॉन जेना भईया भाई, वो रहा वो आदमी वो अमसाला भाई वोस्की बीवी है, वोस्की बीटी जा उसकी बैन को टाकर ला सुसू मैसे लेकर जाती हूँ, तुम लगी इंक रहना भाईयो पॉप्फॉन प्रहाँ भाईयो भाईयो प्रहाँ बाईयो बाईयो प्रहہ हॉपॉ खब उदो नदोग्टार! को सिटा सूआ मोड़ी ओयुचे उजूरतों उन्म पर्पूर! एक प्रको नदोलो!! य़ी खखित एके गला आधटों. ै specialists नो… ै नो… ज ज हो ए हुआ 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 हु यह बताएं पर नहीं को किड्नैप किया गया है राहिटर पीछे बैठा है कम प्रेंट लिखवाई आप एक बार मेरे साथ हाई यह मैं सारी डीटेल्स आपको बताता हूं यह बोला ना जाकर पहले लिखवाऊ सर कंप्लेंड लिखवानी है डीटेल्स बोला मेरा नाम अभी है मैं अपनी फैमिली के साथ शॉपिंग मॉल में था तब कुछ अंजान गुंडों ने आकर मेरी बहन को किड्नैप कर लिया कौन सी गाड़ी थी वाइट फॉर्चुनर सर गाड़ी का नंबर देखा था हाँ सर के जिरो फाइव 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 सिक्स फाइव सिक्स तू जिसके बारे में कमकेंड करने आया है पता है कावन है वह वो कोई भी हो क्या फर्पता है ज्यादा मत बोल जगे खाली करें यहां से लो जाओ सर मेरी बहन को किड्नाप कर लिया गया है वो एक वाइट फॉर्चुनर गाड़ी थी नंबर था के एजिरो फाइव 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 सिक्स फाइव वो लोग गुंडे जैसे ला रहे थे कुछ होने से पहले मेरी बहन को बचा लिजिए प्लीज तुने देखा क्या उसका किड्नाप हुआ या फिर वो खुदी कार में बैठके गई शायद तेरी बहन केसी को पसंद करती होगी उसके साथ भाग गई होगी देख यह आप क्या कह रहे है मैंने खुद अपनी आँखों से देखा है वसंद नगर पुलिस टेशन गया तो कहने लगे हमारा एरिय अच्छा चल बता किड्नाप कैसे हुआ कहां पर हुआ सारी डिटिल्स दे उस कार की सारी डिटिल्स निकाल के मुझे दो सर वह मिनिस्टर के बेटे अर्जुन की कार है यह भी बढ़िया है आप जैसे लोग कंप्लेंट कर देते हैं और हम जैसे लोग सिंखम स्टाइल में देटे हैं लेकिन यह जो बड़े लोग है ना यह कानून को नहीं मानते बड़ी असानी से वो लो कह देते हैं कि कैसे भी करके इस कंप्लेंट को वापस ले लो और होता क्या है हमारा टाइम गवर्मेंट का पैन पेपर सब वेस्ट हो जाता है तुम कंप्लेंट कर रहे हो ल एक्सक्यूज में अर्जुन कहां पर है सर वो अंदर मीटिंग में है सर सर अंदर मीटिंग चल रही है आपको बाहर उखना पड़ेगा देख मेरे भाई पुलिस की वर्दी होती है ना यह कानून के लिए है क्रमिल्स के लिए नहीं लेडिज और जंजलमेन यो अटेंशन प्लीज मुझे आपको डिस्टर्बन ही करना है बस इन से बात करनी है पांच मिट के लिए आप लोग बाहर जाहिए वाट इस नॉनसेंस इंपॉर्टन मीटिंग गई अगर मुझसे बात करनी है तो रिसेप्शन में जाकर वेट कीजिए तो पलीस वाले से बात कर रहा है ट कॉल आदी नॉट रिचेबल सर्ट वो कार मेरा भाई यादी उसकरता है उससे बात होते ही आपको कॉल करता हूं यू कें लिव नौ ए तेरा ओडर तेरे लोगों को दे समझा और चुप-चुप मेरे साथ पुली स्टेशन चल तेरा भाई आएगा तब बात करेंगे के नहीं जा सकते हो तो एक पुलिस वाले को चैलेंज कर रहा है तू अगर मेरी ठन गई न तो तेरे भाई के साथ तुझे भी अंदर खसीट कर ले जाओंगा यू बहुत बड़ी गलती कर दी तूने खाकी पर नहीं एक शेर पर हाट डाला है चल अधिसर तुम जानते नही बेटे को अर्जुन को इस वक्त अरेस्ट हो गए है उन पर क्या चाज़स लगाए गए है उन्हें क्यों गिरफतार किया गया है यह हम आपको बताएंगे एक चोटे से ब्रेक के बार सर क्या है यह सर हमें कुछ टाइम दीजिए सर आपका बेटा बाहर आजाएगा बाहर आने से क्या होगा और जो हिज़द गई है वो बाहर आने से वापस आ जाएगी क्या सर आप चिंदा मत किजिए मैं सबकु सभान लोंगा अब यह बैंगलोर जाने का एक टिकट बुक कर ओ ठीके सर अभी करता हो अब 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 और यहां का इंचार्ज सर क्या ही है इतने बड़े केस को हैंडल करने से पहले अपने सीनियर्स को इंफॉर्म करना चाहिए यह तुम्हें पता नहीं है इस आपमी की कार्सिक लड इनके पास इंक्वारी करने के लिए गया तो इन्होंने मुझ पर हाथ उठाया सर इनकी इज़ट को तुम्हें लगता ही यह चुब बैठेंगे सर से माफी मांगो और अभी कैभी इने छोड़ दो यह क्या सर सिंसिया रिटी को अप्रेशियेट करने के बजाए आप गुने अब गुनेगार को छोड़ने के लिए कह रहे हैं अलो यह सब तुम्हें बताने के कोई जरूरत नहीं है तुम बीच में मत बोलो किरनकुमार तुम इस तरह क्या देख रहे हो छोड़ दो इन्हें सर एफ़ायर रेजिस्टर हो चुकी है क्या सर देखो ड्यूटी के बारे में तुम मुझे सिखाने के कोशिश मत करो पहले तुम्हें ये पता लगाऊंगा कि क्रिमिनल कौन है उसके बाद उसे अरेस्ट करके घसीटते वह यहां लेकर आऊंगा आखिरकार आम आदमी को इंसाफ नहीं मिलता ये बात आपने प्रूब करती बोलना बहुत ही आसान है मिस्टर लेकिन अब अगर एक भी शब्द बोलोगे तो मैं तुम्हें सीधा अंदर डाल दूँगा इन सब का कारण ये गयर जिम्यदार ओफिसर है सुरी मिस्टर अर्जुन हमारे ओफिसर से घलती हो गई आएम एक्स्ट्रीमली सॉरी हाँ सुनो विक्रा अर्जुन सुनी जिसने कंप्लेन लिखवाई है उसे कस्टडी मे लेकर पूछ तास करो अब यहां गप फूरा सिस्टम ही करप्त है मिस्टर अभिशेख और इस सिस्टम को करणने वाले हैं यह कुछ पॉलिटीशन और इनके जैसे कुछ ऑफिसर्स इनके साथ काम करने से तो बहता रही नौकरी ही छोड़ देना आम सॉरी अभिशेख सर आम ने अर्जुन को गिरफतार किया और दो घंटे के अंदर ही छोड़ दिया ऐसा क्यों सर एक मिनट देखिए सच्चाई ये है कि अर्जुन की गाड़ी आज से एक हफ़ता पहले गुम हो गई थी उन्होंने कंप्लेंट भी लिखवाई थी हमारे ओफिसर ने ठीक से एंक्वाईरी नहीं किया और इसलिए उन्हें अरेश्ट करके उसने बहुत बड़े गलती की उस कार के बारे में अब तक आप लोगों को कोई भी क्लू मिला है कियसा देखिए पुलिस अभी उसके बारे में जाच कर रही है जिसने भी कंप्लेंट लिखवाई है उसका किटनैपर के साथ कोई संबंद है या नहीं हम लोग उसके बारे में जाच कर रहे है जिसनी कंप्लेंट किया है उसमे ही शक्किया जा रहा है पुलिस उसे पूस्टाच कर रही है सर, सब कुछ ठीक हो गया है जिस इस्पेक्टर ने अर्जुन को एरेश्ट किया था, उसे सस्पेंट कर दिया क्या है? उसे सस्पेंट करने से, जो मान समान गया है, वो वापस आ जाएगा क्या? सर, वो बात यह है कि… एक होम मिनिस्टर को बोटे के पर हाथ उठाने की इतनी हिम्मत कैसे ही तुम लोगों की? कौन हो मेरा पावर क्या है? उससे पता चल जाना चाहिए संज़ें! तुम थोड़ा बाएर जाओगे? मानिंग सर, मैंने अपने लोगों को अंदर बेजा है तुम सब के लिए सारी तैयरी करो, ओके सर तुमारे लिए फोन है? बोलिया साब कैसे याद किया? बंटी, तेरे लिए एक शिकार है वो जिर के अंदर ही है क्या करना है साब? शेर को एक बकरा मिल जाए तो, वो क्या करेगा? समझ किया साब, काम हो जाएगा वो ही है अंदर चर अंदर अंदर आफिगा, प्रहुड़ाए खार हुड़ाए उट हुड़ाए उड़ा का वा। अवर एठ scholars हुड़े यहां से बागो यहां से मुझे यहां से बाहर निकलो मुझे यहां से निकलो पुझे जाना है कूल बंटी यह क्या हो रहा है तुझे वो मुझे माठ डालेगा से अरे क्या बग रहे हो शेर को कौन मारेगा शेर शेर क्या लगा रखा से मैं उसके सामबने डॉगी हूँ डॉगी डॉगी? उसका नाम सुनते ही गुंडे भी कापने लग जाते हैं से उसी के डर से मैं यहां इस जेल में छुपा बैठा हूँ वो बियार का वो परशेर है वो पुलिस डिपार्टमेंट का रुस्तम है गुस्तम गुस्तम